एक अच्छे खासे लौंडे के या लड़की के जो तुम्हारे लिए बहुत कुछ कर रहा है, तुम्हारे वो भी कर सकता था काम, बट वो नहीं कर रहे। रिलेशनशिप में एफर्ट पुट करते रहते हैं, तुम पे ट्रस्ट करते रहते हैं और तुम माँ चोद दोगे उनकी पूरी ज़िंदगी की। गांड फाड़ तुम लाइफ टाइम हो सकता है ट्रॉमा दे दो किसी को। ऐसा गांड फाड़ोगे आने वाले रिलेशनशिप में वो ट्रस्ट ही ना कर पाए। क्यों? मज़ा सीख कर रहे हैं क्योंकि हम। हमारे पास एक सिंपल सा ये डिवाइस है जिसके बूते में तुम इतनी लेवल पे मिनी माइक्रो cheating कर सकते हो जिसकी कोई हद नहीं है। तुम्हें कोई पसंद आया, तुम सिंपल instagram पे ऐड कर सकते हो, फॉलो कर सकते हो एक दूसरे को। ऑफ़िस में हो, कहीं पे भी, और तुम घर में आके झूठ बोल सकते हो, अरे तो मेरी को वर्कर है। वहीं तुम अभी तीस साल पहले ले लो, तुम्हारे जितने लोग भी काम करते थे ऑफ़िस में, हम ऑफ़िस में जाते थे, किसी इंसान से मिलते थे और फिर घर आ जाते थे, हमारा उस इंसान से कॉन्टैक्ट नहीं होता था। आज के टाइम पे क्या हो चुका है कि तुम किसी से भी मिले, तुम जितने लोगों से भी मिल रहे हो, तुम परमानेंटली कनेक्ट कर लेते हो। तो जहाँ पे हल्की सी एक्साइटमेंट थी किसी से मिलने की, जो कि होगा ज़िंदगी में ऐसा कभी हो ही नहीं सकता, चाहे तुम कितना प्यार कर लो किसी से भी, तुम्हें अट्रैक्शन फील नहीं होगा toward other individuals. But attraction को कर्टेल करना is part and parcel of a relationship. आज के समाज में क्या हो गया, हम डायरेक्टली एक्ट नहीं कर रहे, हम माइक्रो लेवल पे एक्ट करते हैं ताकि हम अपने आप को झूठ बोल पाए कि हम एक्ट नहीं कर रहे। मैंने instagram पे फॉलो कर लिया, किसी इंसान ने फॉलो कर दिया, हम मीम सेंड कर रहे हैं, हम हल्के से जोक्स क्रैक कर रहे हैं, हम हल्की सी और बातें कर रहे हैं। तो हमने क्या किया, हम अब धागे जोड़ देते हैं रिलेशनशिप्स के। वो जो हल्का सा अट्रैक्शन था जो कि टेक्निकली हमें मिलना था, मिले, बात हुई, देखा, किसी को लगा कितनी सुंदर है या कितना you know कितना अट्रैक्टिव इंसान है, फिर अरे यार जो भी है, you know मुझे अच्छा लग रहा है। वो वही बात जो शाम को खत्म हो जानी चाहिए थी, उसके बाद तुम लोग लाइफ में कभी नहीं मिलते, क्योंकि टेक्निकली जिंदगी में तुम बहुत सारे लोगों से मिलोगे, हर एक से दोस्ती और गबड़ा गबड़ा करने की जरूरत नहीं है। अब हम साला instagram पे फॉलो कर लेते हैं, किसी ना किसी लेवल का झूठ अपने आप से बोल के और अपने पार्टनर से बोल के हम कंटिन्यू करते हैं बातें, अपनी काइंड ऑफ एक मिनी फैंटेसीज कंटिन्यू करने लग जाता है वो। एक तरह से वो एक फैंटेसी डेवलप कर रहा है एक इंसान के साथ, क्योंकि उसको बात करते वक्त मजा आ रहा है, एक नए इंसान से नॉवेल्टी मिल रही है। और उसी में क्या होता है, अब भाई जब तुम जितनी बातें आगे बढ़ाते चले जाओगे उतना अट्रैक्शन तुम्हारा बढ़ रहा है, जाहिर सी बात यह है, क्योंकि जो चीज जो तुम्हें पसंद आ रही है और उसको बूंद बूंद में मिले ना, तो तुम और साइको हो गए, इसके साथ ज्यादा टाइम बिताने का मन है, लेट्स से ये भावना है। और उसके साथ तुम्हें अगर सिर्फ रोज तीन टेक्स्ट मिल रहे हैं तो तुम पागल होगे ना और ज्यादा। cheating की चांसेस और ज्यादा बढ़ती हैं, अनलेस एस्टैब्लिश मोरालिटी थी कि मैं क्या कर रहा हूं, मैं जिंदगी में ये काम कभी नहीं करूंगा। अगर रिलेशनशिप वर्क नहीं कर रही तो उसको खत्म करो। एक चीज झांटू भी हो सकती है और ये चीज भी cheating हो सकती है जो गलत है। झांटू चीज को अलग सॉल्व करो, और अगर किसी से मन कर रहा है बात करने का तो मैं भी पहले झांटू चीज को खत्म करो, सॉल्व करो, सिंगल हो जाओ, फिर तुम्हें अगर कंटिन्यू करना है करो। लेकिन कुल मिला के हम आज इस समाज में रह रहे हैं जहां पे पहली चीज हिडोनिज्म की पूजा हो रही है। तुम्हें दिख क्या रहा है भोसड़ी के, तुम टीवी खोलते हो, तुम जितनी भी मोस्ट टीवी सीरीज और जितना भी देख लो, सेक्स को एक लिबरेशन के साथ हमने वो कर दिया अटैच। और ये लिखने वाले कौन है हमें नहीं पता, कौन अपनी क्या फैंटेसी लिख के मर जा रहा है हमें क्या पता। ये तो स्टोरियां हैं, अब वो स्टोरियों से हम सीखते हैं, तो हम क्या सीख रहे हैं भाई, तो सेक्स करो। अब इसका क्या अंत है, इसका क्या कॉन्सिक्वेंसेस है, क्या इसके पीछे में हमने कोई विचारधारा लगाई है, क्या हमने कोई विचार मर्श जहां पे सोचा है इसके पीछे? लौड़ा सेक्स अपने में एक एक्टिविटी है जो हम सबको प्लेजर बेस्ड अट्रैक्ट करती है, ठीक है भाई, मजा है, मन कर रहा है तुम्हारा मजा करने का, ठीक है चलो, और सबसे बढ़िया मजा है ये है टेलीविजन शोज आजकल के। अब तुम जा कहां रहे हो? पचासों प्रकार की रिसर्च है, साइंटिफिक रिसर्च के अंदर लिखा है कि इसमें कोई फुलफिलमेंट नहीं है। जो लोग करते भी हैं इस चीज बाद में रियलाइज करते हैं कि एनी फकिंग डे एक मीनिंगफुल रिलेशनशिप जिसमें मैं किसी इंसान के साथ था उसका मीनिंग कुछ अलग ही होता है, अलग लेवल पे सेटिस्फैक्शन है उसका। टू हैव अ पार्टनर जिसके साथ तुम निभा पाओ चीजें और ग्रो ओल्ड, उसका एक अलग ही मीनिंग है। लेकिन लंड में फर्क नहीं पड़ता क्योंकि सेक्स मिल रहा है ना। आज के समाज में यह बात आ गई है कि भाई हमने मल्टीप्लाई कर दी खुद से ऐसे टूल्स इजाद करके कि अगर मैं अपने से रोक नहीं लगा रहा, it's as simple as that, अगर मैं अपने से रोक नहीं लगा रहा, कुल मिला के इंसानी नेचर पहली चीज एक्सपोज होता है कि हम एक्चुअली मजा सीकिंग बीइंग ही हैं, हम हीडोनिस्टिक बीइंग हैं कुत्ते की तरह। मजे के नाम पे हम आग लगा देंगे अच्छी खासी मीनिंगफुल रिलेशनशिप के, एक अच्छे खासे लौंडे के या लड़की के जो तुम्हारे लिए बहुत कुछ कर रहा है, तुम्हारे लिए वो भी कर सकता था काम, बट वो नहीं कर रहे। रिलेशनशिप में एफर्ट पुट करते रहते हैं, तुम पे ट्रस्ट करते रहते हैं और तुम माँ चोद दोगे उनकी पूरी जिंदगी की। गांड फाड़ तुम लाइफ टाइम हो सकता है ट्रॉमा दे दो किसी को, ऐसा गांड फाड़ोगे आने वाले रिलेशनशिप में वो ट्रस्ट ही ना कर पाए। क्यों? मजा सीख कर रहे हैं, क्योंकि हम हम सोचने वाले बीइंग नहीं है largely, we don't really think.